Good evening class, welcome to AD SmartClasses. I am your English mentor Swati Tripathi. कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। चलिए फिर अपनी टाइम नेक्स्ट क्लास स्टार्ट करते हैं। नेक्स्ट क्लास है हमारे रिलेटेड टू vocabs. Vocabs का आज का हमारा टॉपिक है, आज का टॉपिक है एक्शन। चलिए फिर देखते हैं एक्शन क्या होते हैं और उनके बारे में क्या ही पढ़ते हैं, कैसे ये डिस्क्राइब करते हैं कि किस तरह के एक्शंस होते हैं। एक्शन क्या होते हैं आपके? Different types of topic. Action means जो भी काम आप कर रहे हो, किस तरीके से कर रहे हो, उसका क्या इम्पैक्ट होगा, उसको किस तरीके से करना, उसके बारे में पढ़ेंगे। चलिए फिर पहला वर्ड देखते हैं। पहला आपका वर्ड है पैरिटी। पैरिटी जो है आपका वर्ड किससे मिलके बना है? पैरिटी वर्ड आपका पार से बना है। पार मीन्स क्या होता है? पार मीन्स होता है इक्वल। पार मीन्स क्या होता है? इक्वल। यहाँ पे क्या लिखा है? The state of being equal. ऐसी स्टेट आना जहाँ पे चीज़ें इक्वल हो जाती है। जैसे आपने कई बार देखा होगा तराजू, जब कोई इंसान वेट करता है तो बोलता है तराजू इक्वल होता है। तो ये जो जब एकदम इक्वल होता है, लाइन एकदम स्ट्रेट होती है, तो उसको क्या बोलते हैं? पैरिटी। चीज़ों का एकदम इक्वल स्टेट पर आ जाना, बराबर हो जाना। इससे रिलेटेड और भी वर्ड्स हैं, देखते हैं नेक्स्ट वर्ड डिस्पैरिटी। ने अपनी प्रीवियस क्लास में डिस मतलब पढ़ा था। डिस मीन्स क्या होता है? नेगेटिव। क्या होता है? नेगेटिव। जस्ट चीज़ों का ऑपोजिट होना या उसके अगेंस्ट जाना। और पैरिटी, पैरिटी आपका वर्ड होता है, इसका मीन्स क्या पढ़ा मैंने? पैरिटी मीन्स होता है आपका पार यानी इक्वल। तो क्या हो गया, जब चीज़ें इक्वल नहीं होती हैं, जो चीज़ें क्या होती है आपके इक्वल नहीं होती हैं, किसी के लिए आप इक्वल तरीके से काम नहीं करते। जैसे यहाँ पे लिखा है, मेंशन है आर डिफरेंस, एक तरह का डिफरेंस होना, specially one connected with unfair treatment. जब आप किसी के साथ अनफेयर तरीके से, अनफेयर मीन्स क्या होता है? जो गलत है। आप क्या करते हो, दो लोगों में अगर ट्रीटमेंट कर रहे हो तो आप बायस्ड होकर अगर आप ट्रीटमेंट करते हो तो उसको क्या बोलते हैं? Unfair treatment. Fair means, fair means rule के अकॉर्डिंग कर रहे हो। अनफेयर मीन्स अगर आप उसके साथ प्रॉपर अच्छे से ट्रीटमेंट नहीं कर रहे हो, दोनों के साथ बायस होकर अगर आप कर रहे हो काम, तो क्या हो जाएगा आपका? डिस्पैरिटी हो जाएगा। नेक्स्ट वर्ड, नेक्स्ट वर्ड है आपका डिस्पैरिशमेंट। डिस मतलब नेगेटिव और पैरिशमेंट वर्ड हो जाता है जैसे आपका पैर से ही बना है, पैर्स मतलब इक्वल और डिस मीन्स अगेंस्ट। यहाँ पे क्या मेंशन है? The act of suggesting that somebody और समथिंग इज नॉट इम्पॉर्टेंट। इस टाइम पे जैसे हमें होता है ना, कई बार चीज़ों को हम निगलेक्ट कर देते हैं, अरे ये चीज़ इंपॉर्टेंट नहीं है। कई बार होता है वही चीज़ सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। या ऑफिस में कलीग्स होते हैं तो हम कई बार कलीग्स को इतनी इंपॉर्टेंस नहीं देते हैं। कई बार किसी कलीग को अरे इसकी बात क्या सुनना, या फैमिली में होता है किसी की बात को हम इतना वैल्यू नहीं देते हैं, उसके लिए ये वर्ड होता है। जैसे आपने सुना होगा किसी का अप्रिशिएशन करना, अप्रिशिएशन मीन्स क्या होता है? किसी की तारीफ करना, प्रेस करना, अपलॉड करना। और डेप्रिशिएशन क्या हो जाता है? डेप्रिशिएशन उसी का जस्ट ऑपोजिट हो जाता है।
डेप्रिशिएशन इसका डिस्पैरिशमेंट का क्या हो जाएगा? सिनोनिम हो जाएगा। डेप्रिशिएशन मीन्स भी वही होता है, किसी को आप वैल्यू नहीं दे रहे हो, इंपॉर्टेंस नहीं देना, तो क्या बोलेंगे? Depreciation. Disparagement means, dis means negative और पैरिशमेंट पार किससे बना है आपका? पार मीन्स क्या हो जाता है? Equal. Dis means negative, par means equal. जब आप चीज़ों को इक्वल तरीके से नहीं देखते हो, और यहाँ पे क्या लिखा है, ई एन टी लगा है, तो क्या हो जाएगा इसका मतलब? डेप्रिशिएशन एक तरह से नाउन हो जाएगा जब हम चीज़ों को वैल्यू नहीं देते हैं। समबडी यानी किसी भी पर्सन को, समथिंग मतलब किसी भी चीज़ को अगर हम वैल्यू नहीं देते हैं, इंपॉर्टेंस नहीं बताते हैं, तो उसकी कोई भी इंपॉर्टेंस नहीं समझते, तो उसको क्या बोलते हैं? डेप्रिशिएशन या डिस्पैरेजमेंट। नेक्स्ट वर्ड, नेक्स्ट वर्ड है आपका पियर। ये भी आपका किस वर्ड से रिलेटेड है? पार से बना। पियर मीन्स क्या होता है? जो आपके साथ में पढ़ते हैं, क्लासमेट्स होते हैं, कलीग्स होते हैं, जो आपके सेम एज के या सेम सोशल स्टेटस के होते हैं, उनको आप पीयर बोलते हो। जैसे अ पर्सन who is, हमने कल की क्लास में आपका क्या पढ़ा था? प्रोनाउन। तो अ पर्सन ये सब्जेक्ट हो जाता है। सब्जेक्ट के साथ क्या बोलते हैं हिंदी में, क्या बोलेंगे? जो, जो एक english हु होगी कि हुम, तो यहाँ पे हु आएगा। इससे भी आप कल वाले सेंटेंस को भी रिलेट कर सकते हैं। A person who is the same age, एक ऐसा पर्सन जो क्या है, सेम एज का है, जैसे आपकी जो एज है उसी के एज के अप्रॉक्स है। Who is the same age, जो आपकी एज के सेम है, और who has the same social status as you, जैसे आपका सोशल स्टेटस है, आप मिडिल क्लास के हो, फर्स्ट क्लास के हो, जिस भी क्लास के हो, आपकी इकोनॉमिक क्लास जो भी है, उससे रिलेट करता है, तो उसको आप क्या बोलते हो? पीयर। अच्छा, पीयर से एक और रिलेटेड वर्ड है जो आजकल, आजकल के यूथ पर बहुत ज़्यादा प्रेशर करता है, जिसको बोलते हैं peer pressure. Peer pressure means क्या होता है? जैसे कि आप कई बार देखते होगे फेसबुक या इंस्टाग्राम पे लोग फ़ोटोज़ अपलोड करते हैं, कई बार उन्होंने कोई डिश बनाई है या कहीं घूमने गए या कोई ड्रेस ली है। इवन सबसे ज़्यादा लॉकडाउन में हुआ था, आपने देखा होगा लॉकडाउन में क्या हो रहा था, इसने इस तरह की फ़ोटो अपलोड की, मास्क में अपलोड की, भले ही मैं कहीं जाना नहीं है बट किसी ने अपलोड की है तो हमारे ऊपर भी प्रेशर आ गया, हम भी अपलोड करेंगे, उसने खाने में कुछ बनाया है हम भी बनाएँगे, भले ही हमारा इंटरेस्ट हो ना हो बट हम पे एक जो सोशल प्रेशर आ जाता है उसी को बोलते हैं पीयर प्रेशर। फोटो क्लिक करना, दूसरों को दिखाने के लिए जो आप अपने जो सेम स्टेटस वाले हैं उनको कॉपी करने का जो प्रेशर है उसको बोलते हैं पीयर प्रेशर। पीयर किससे बना? पीयर पार से बना, पार मीन्स इक्वल। जब आपके साथ जो लोग हैं आपके सेम एज के या सेम स्टेटस के, तो उनको बोलते हैं पीयर, और जब उनसे रिलेट करके कोई प्रेशर आप जनरेट करते हो अपने ऊपर, उसको क्या बोलते हैं? Peer pressure. Let's move to next word, compare. Compare word क्या होता है? Com plus pair. Com means क्या होता है? टुगेदर और विथ, साथ में।
टुगेदर और विथ। और पेयर मीन्स वही आपका पार, इक्वल। जब आप चीज़ों को दो लोगों को साथ में रख के बात करते हो, कंपेयर कब होता है? जब दो लोग हो, मिनिमम दो लोग होते हैं तभी तो आप कंपेयर करते हो। कंपैरिजन दो ही लोगों में होता है, इसीलिए बोलते हैं ना कंपैरेटिव डिग्री। एक होती है एडजेक्टिव में पॉजिटिव डिग्री, सेकंड होती है कंपैरेटिव और थर्ड होती है सुपरलेटिव। तो पॉजिटिव में जब एक पर्सन की बात होती है, कंपैरेटिव में जब आप दो लोगों में कंपैरिजन करते हो तो दो लोगों में कंपैरिजन हुआ तो क्या बोलेंगे? कंपैरेटिव डिग्री। और थर्ड होता है आपका सुपरलेटिव डिग्री। सुपरलेटिव डिग्री कब होती है? जब सारे पर्सन में वो एक इंडिविजुअल जो है वो सुपर होता है। तो यहाँ पे देखते हैं कंपेयर मीन्स क्या हो जाएगा? To be similar to something else either better और वर्स। कोई भी इंसान या कोई भी चीज़ एक दूसरे से जब कंपेयर की जाती है, चाहे वो बेटर हो, बेटर का क्या होता है? एडजेक्टिव होता है, सेकेंड आपका कंपेरेटिव डिग्री, और वर्स मतलब क्या होता है? बैड का ये कंपेरेटिव डिग्री होती है, जैसे गुड का बेटर और बैड का वर्स। जब हम दो चीज़ों को या दो पर्सन को कंपैरिजन करते हैं, चाहे वो बेटर वर्स वे हो चाहे वर्स वे में हो, उसको क्या बोलते हैं? कंपेयर करना। कंपेयर कब किया? कम मीन्स साथ में और पेयर मीन्स इक्वल। तब जब दो चीज़ों को साथ में कंपेयर करते हैं उसको बोलते हैं। Let's move to next word, equivocate. Equi means equal और वोकेट जो है आपका किससे बना है? वोकल से, लैंग्वेज से, आवाज से। तो ये क्या हो जाएगा? To talk about something in a way that is deliberately. Deliberately means क्या होता है? जानबूझकर, इंटेंशनली। अगर आप इंटेंशनली किसी के बारे में कुछ बोलते हो उसके लिए है। Deliberately not clear in order to avoid और हाइड the truth. अगर आप किसी से कुछ बोलते हो, जानबूझ के बोलते हो, जैसे कई बार आपसे पूछा जाता है ना कि आपने चोर को देखा था, आपने मर्डर होते हुए देखा था, आप बोलोगे नहीं नहीं हमने नहीं देखा था, हम तो यहाँ पर थे नहीं। तो मतलब जानबूझ के अगर आप कोई चीज़ छुपा रहे हो, लिखा है ना डेलिबरेटली, डेलिबरेटली मतलब इंटेंशनली, अगर आप सच को छुपा रहे हो तो उसको क्या बोलते हैं? इक्विवोकेट। वोकेट मतलब बोलना, वोकेट मतलब बोलने से हो गया, और इक्वी मीन्स इक्वल। आपने नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों वे में अगर आप बोलते हो तो उसको क्या बोलते हैं? Equivocate. To talk about something, किसी के बारे में बोलना in a way that deliberately not clear in order to avoid और हाइड the truth. अगर हमें सच को छुपाने के लिए अगर आप जो तरह से रास्ता अपनाते हो इंटेंशनली, उसको क्या बोलते हैं? इक्विवोकेट। इसका एक और सिनोनिम हो जाता है एम्बिगुअस, जो हमने अपनी फर्स्ट क्लास में पढ़ा था। एम्बी मीन्स क्या होता है? एम्बी मीन्स आपका होता है बोथ, और गुअस मीन्स बातें करना, इस तरह की बातें करना कि हमें समझ में ना, उसकी बातें जो है क्लियर ना हो, विविड हो, उसको क्या बोलते हैं? एम्बिगुअस। मतलब वो पॉजिटिव कह रहा है या नेगेटिव कह रहा है, बट ये आपका इंटेंशनली नहीं होता, अनइंटेंशनली होता है, और आपका ये इंटेंशनली होता है। ये वाला वर्ड कौन सा? इक्विवोकेट। इक्वी मीन्स इक्वल और वोकेट मतलब बातों से रिलेटेड। जब कोई पर्सन डेलिबरेटली होकर अपनी बातों को छुपाता है, सच को छुपाता है, उसको क्या बोलते हैं? इक्विवोकेट। Next word इक्विवोकल, गिविंग गुड रीजन, किसी को भी अच्छा खासा आप रीजन दे दो, किस लिए, फॉर बीइंग डाउटेड, मतलब आपने उसको इतना, जैसे उसको कोई भी चीज़ का क्लियर हो गया कि हमको ये काम करना है, हमको यहाँ पे जाना है, बट आपने उसको इस तरह से अपनी बातों में बोला, उसको दो पॉजिटिव और निगेटिव, आपने दोनों बातों को इस तरह से प्रेजेंट किया कि वो क्या हो गया, डाउट के केस में आ गया कि हमको वो काम करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, वहाँ पे जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए। जैसे आपको बोला जाए कि हमें कश्मीर जाना है, और तो किसी ने सजेशन पॉजिटिव में दे दिया, हाँ चलो जाओ, बहुत नेचुरल प्लेस है, बहुत सुंदर है, अच्छा है, बट साथ में बोले लेकिन वो वहाँ पे बहुत ज़्यादा स्नोफॉल हो रहा है, वहाँ पे रास्ते जो है वहाँ पे ट्रैफिक जैम है या कुछ भी ऐसा बोल दिया, तो आप क्लियर नहीं हो पाओगे कि पॉजिटिव बोल रहा है कि नेगेटिव। तो क्या हो जाएगा, गिविंग गुड रीज़न, आपको एनफ रीज़न दे दिए, किस लिए, for being doubted, so that क्या हो जाएगा, आप डाउट में हो जाओगे। कई बार लोग बोलते हैं ना कि पेरेंट्स से बोलते हैं हमें वहाँ जाना है, हमें पार्टी करनी है, तो हमें दोनों रास्ते बोलते हैं, हाँ ठीक है चले जाओ, हमने मना है किया है क्या, और नेगेटिव में भी बोल देते हैं ठीक है मत जाओ ना, पार्टी में क्या करोगे जाके। तो आपको लास्ट में जब पार्टी ओवर हो जाती है तब आपके पेरेंट्स बोलते हैं हमने मना तो नहीं किया था ना, तो उस तरह के जो रीजंस होते हैं उनको क्या बोलते हैं, इक्विवोकल रीज़न बोलते हैं। कई बार बोलते हैं ना पेरेंट्स आपके भी। चलिए अच्छा देखते हैं डबल इंटेंडर, इसका मीन्स क्या होता है, एन एम्बिग्विटी। एम्बी मीन्स क्या होता है, अभी हमने पढ़ा, इसका मीन्स होता है बोथ, मीन्स आपके पास क्या होगी सिचुएशन में, डिलेमा में आ गए आप, रीज़न आपको क्लियर नहीं हो रहा, with one interpretation that is delicate, that is indelicate, ये साथ में ही वर्ड है, तो क्या हो जाएगा इनडेलिकेट, मतलब दो वर्ड को एक इस तरह से बोलना, स्पेशली आपने मूवी में देखा होगा लोग बोलते हैं डबल मीनिंग, डबल मीनिंग मतलब आपने एक बात को इस तरह से प्रेजेंट किया कि उसके दो मीनिंग क्लियर हो रहे, हो रहे हैं और जो एक मीनिंग है वो डेलिकेट नहीं है, वो पॉजिटिव वर्ड में नहीं है, उसका कुछ अनइंटेंशनल इलीगल टाइप से वर्ड्स होते हैं जो अच्छे प्रेजेंट नहीं होते, उनको बोलते हैं। स्पेशली अगर कई बार गर्ल्स के, विमेन के केस में बोला जाता है तो जो उसका दूसरा मीनिंग होता है वो पॉजिटिव वर्ड नहीं होता है, उसको बोलते हैं डबल इंटेंडर। ये आपका इंपॉर्टेंट वर्ड हो जाता है। नेक्स्ट वर्ड इक्विटी। इक्विटी को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एक वर्ड होता है आपका इक्विटी और दूसरा वर्ड होता है इक्वालिटी, दोनों में फ़र्क क्या है इस वर्ड को हम समझते हैं। जैसे कि आपने देखा होगा कि कई बार होता है, जैसे यहाँ पर तीन लोग खड़े हैं, आपने देखा तीन लोग यहाँ पे खड़े हैं, आप ड्राइंग में देखिएगा तीन लोग खड़े हैं यहाँ पर, बट ये अगर हम इनकी हाइट वाइज बात करते हैं, ठीक है, इसकी हाइट ज़्यादा है और इसकी हाइट काफ़ी कम है, सपोज करिए इतनी है और इसकी हाइट इतनी है, तो इनको जो मिल रहा है इसको क्या बोलेंगे, इक्वालिटी बोलेंगे। इसको क्या बोलेंगे, इक्वालिटी बोलते हैं।
जब आपने सबको सिचुएशन जो है आपको जो आपने फेवर दिया सबको इक्वल फेवर दिया, यहाँ पे सबको जो फेवर मिल रहा है इक्वल मिल रहा है, बट ये इनकी हाइट के अकॉर्डिंग इनको क्या है, ये उसका फ़ायदा नहीं उठा पा रहे हैं। उनको जो फेवर आपने दिया, जैसे कि अगर कोई ऐसा जो वीक बच्चा है जो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है, इंटेलिजेंट है, और जो बहुत ज़्यादा मेडियोकर बच्चा, तीन तरह के जो स्टूडेंट्स होते हैं, एवरेज, फेल्योर और फर्स्ट आने वाला बच्चा, तीनों को अगर आप same situation same question paper दे रहे हो तो वो इक्वलिटी में आ जाएगा। बोलते हैं ना राइट टू इक्वलिटी। और इक्विटी की अगर हम बात करें, इक्विटी की बात करें तो इक्विटी में क्या हो जाएगा, इक्विटी में जैसे आप राइट ऑफ रिजर्वेशन, अगर आप रिजर्वेशन देते हो, किसी को फेवर करते हो, जैसे कोई अगर उसको ज़रूरत है अकॉर्डिंग टू सिचुएशन, जैसे कि अगर तीन लोग हैं, तीन लोग हैं, अब उनकी हाइट के अकॉर्डिंग हम देखते हैं, जैसे कि इसकी हाइट इतनी है, इसको, इसकी हाइट ज़्यादा है और इसकी हाइट इतनी है, इसकी हाइट कम है, इसको तो हमने ज़्यादा इसको फेवर दे दिया, इसको कम फेवर दिया क्योंकि इसकी हाइट सबसे ज़्यादा है और इसकी हाइट मिडल में है, तो इसको जब हमने तीनों को इस तरह से बराबर किया, रिजर्वेशन दे के बराबर किया, तो उसको क्या बोलते हैं, इक्विटी। और इक्वालिटी क्या हो जाता है, जब हमने तीनों को सिचुएशन बराबर दी, तीनों के आगे जो हमने चीज़ें प्रेजेंट की हैं, फेवर दिया, वो बराबर है, और यहाँ पे क्या किया हमने तीनों को बराबर लाने की जब कोशिश की, तीनों को बराबर लाने के लिए जो फेवर दिया जाता है उसको इक्वालिटी, इक्विटी बोलते हैं। और जब तीनों को सिचुएशन बराबर या फेवर बराबर बोलते हैं तो उसको बोलते हैं इक्वालिटी। नेक्स्ट वर्ड इनइक्विटी, यहाँ पे आइए ध्यान से देखिएगा, इनइक्विटी, इमोरल, इमोरल मतलब जो चीज़ें मॉरली गलत होती है, इमोरल कंडक्ट, ऐसा कंडक्ट, ऐसा किसी के साथ बिहेवियर करना जो क्या है, इमोरल है, अनैतिक रूप से गलत है। और प्रैक्टिसेस हार्मफुल और ऑफेंसिव टू सोसाइटी, ऐसी प्रैक्टिस या ऐसा कुछ भी कहना करना जो सोसाइटी के लिए इमोरल रूप से गलत है, उसको क्या बोलते हैं, इनइक्विटी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, इनइक्विटी। क्या हो जाएगा आपका, इनइक्विटी। यहाँ पे क्या हो जाएगा, इमोरल मीन्स, मॉरल मीन्स आपने मॉरल साइंस पढ़ी होगी ना, नैतिक शिक्षा जिसको हिंदी में बोलते हैं, तो इम मतलब क्या होता है आपका, negative. Im means negative, moral means जो आपके लिए प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग सही होता है, तो इमोरल मीन्स क्या हो जाएगा, इमोरल मीन्स हो जाता है गलत, नेगेटिव वर्ड हो जाता है, जो अगर आप सोसाइटी के लिए कुछ भी ऐसा कंडक्ट करते हो, कोई भी ऐसा बिहेवियर या कुछ भी जो ऑफेंसिव हो, कई बार होता है ना कि हम कुछ चीज़ें ऐसी कर रहे हैं जो अकॉर्डिंग टू सोसाइटी गलत हो जाती है, तो उसको क्या बोलते हैं, इनइक्विटी। नेक्स्ट वर्ड, नेक्स्ट है आपका इक्विनॉक्स। इक्वी मीन्स इक्वल और नॉक्स जो है आपका नाइट से रिलेटेड है।
नॉक्स मीन्स नाइट से रिलेटेड है, आइनॉक्स पे नहीं जाना, इक्विनॉक्स पे आना है। Time when night and day are equal length. जब बोलते हैं ना कि दिन और रात जो है इक्वल होते हैं, कब कब होते हैं आपको कमेंट बॉक्स में बताना। आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि जो आपके ना-, नाइट और डे साल में दो बार इक्वल होते हैं, वो कब कब होते हैं, कौन सी डेट पर होते हैं, वो आप कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके बताइएगा। इसका मतलब समझ लेते हैं। इक्वी मीन्स क्या हो गया आपका, इक्वल, बराबर, और नॉक्स मीन्स नाइट। नॉक्स किससे रिलेटेड आपका, नाइट से रिलेटेड है। Time when night and day are equal length, ऐसा टाइम जब आपका नाइट और डे क्या होता है, इक्वल लेंथ का होता है, उसको क्या बोलते हैं, इक्विनॉक्स। नेक्स्ट वर्ड, नेक्स्ट है आपका वर्ड नॉक्टर्नल। नॉक मीन्स अभी हमने पढ़ा क्या हो जाता है, नाइट। ऐसा पर्सन जो नाइट, कई बार होता है ना कि देखते हैं कुछ स्टूडेंट्स आते हैं तो जो कहते हैं हम रात को ही पढ़ पाते हैं, रात को ही हमें चीज़ें समझ में होती हैं, या मैथ्स के सम्स लग जाते हैं, रीजनिंग लग जाती है, english की जो एक्सरसाइज है वो हम रात को ही कर सकते हैं। तो क्या होता है इसका मतलब, बिलोंगिंग टू और एक्टिवेट ड्यूरिंग द नाइट। जो नाइट में एक्टिव होते हैं पढ़ाई के लिए या किसी भी चीज़ के लिए, उसको क्या बोलते हैं, nocturnal. Noct means night, noct means क्या हो जाता है, नाइट। तो उसे क्या बोलेंगे, नॉक्टर्नल मतलब होता है ऐसा पर्सन जो नाइट को एक्टिव होता है स्टडी के लिए या किसी भी चीज़ के लिए, डे के कंपैरिजन में उसको क्या बोलते हैं, नॉक मीन्स होता है नाइट, रात से रिलेटेड होता है। और इक्विनॉक्स, इक्वी मीन्स इक्वल और नॉक्स मतलब नाइट, जब रात और दिन बराबर होते हैं उसको बोलते हैं equinox. Next word equanimity. Equi means या इक्वा मीन्स दोनों का मतलब क्या होता है, इक्वल और एनिमस। एनिमस जो वर्ड है आपका माइंड से बना है, किससे बना है, माइंड से। तो यहाँ पे क्या हो गया, माइंड कैसा है आपका, इक्वल है। इक्वल मीन्स माइंड क्या होता है, या तो आपका शांत होता है या बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हो। तो यहाँ पे क्या लिखा है उससे समझते हैं, स्टीडीनेस। स्टीडी मीन्स मतलब होता है एक जैसा रहना। Steadiness of mind under stress, आपका माइंड वैसे ही काम कर रहा है, चाहे आपके लिए कोई भी बहुत ज़्यादा, कई बार होता है ना कि आपको किसी ने बहुत ज़्यादा नेगेटिव बोल दिया या गुस्सा कर दिया, आप तुरंत गुस्से में हो जाते हैं, अरे मुझे ऐसा किसी ने कैसे बोल दिया, या बहुत ज़्यादा तारीफ किसी ने कर दी, अरे मुझे तो कुछ करने की ज़रूरत नहीं, मेरी तो तारीफ हो गई, अरे वाह। तो ऐसी जब चीज़ें होती है ना तो आपका दिमाग जो है वो स्थिर नहीं रहता है। आपको भगवान बुद्ध की तरह जैसे बोलते हैं ना, भगवान बुद्ध का जो दिमाग था बहुत स्थिर था, उनसे आप नेगेटिव भी बोलो पॉजिटिव भी बोलो, तो उससे रिलेटेड वर्ड है steadiness of mind under stress. आपका स्ट्रेस कितना भी आपको स्ट्रेस हो उस टाइम भी आपका माइंड जो है वो काम होना चाहिए, काम मीन्स शांत होना चाहिए। क्या हो जाएगा, शांत होना चाहिए। Steadiness of mind under stress. Equi means, equa means क्या होता है, इक्वल, और एनिमिटी मतलब, एनिमिटी मतलब माइंड, दिमाग। तो आपका दिमाग क्या है, आपका दिमाग को स्थिर रहना चाहिए। जिसका भी दिमाग स्ट्रेस के अंदर भी स्थिर है, एक जैसा स्टेबल है, उसको क्या बोलते हैं, इक्वेनिमिटी। इसका एंटोनिम भी आप देख लेते हैं, ऑपोजिट क्या हो जाएगा आपका, एजिटेशन।
एजिटेशन, एजिटेशन मीन्स क्या होता है? भड़काना एक तरह से। जैसे लोग होते हैं ना, इसमें तो स्थिर हो गया, स्टेबल हो गया, इसका ऑपोजिट क्या हो जाएगा? जैसे लोगों को कुछ बोल दिया वो तुरंत भड़क जाते हैं, उसको क्या बोलते हैं? एजिटेशन। ये आप वर्ड नोट कर लीजिएगा, ये आपका कई बार ऑपोजिट में पूछा गया, इंपॉर्टेंट वर्ड होता है आपका। नेक्स्ट वर्ड है इक्विलिब्रियम। फिर इक्वी मीन्स इक्वल, और जो आपका लिब्रा, आपने कई बार ये वर्ड पढ़ा होगा लिब्रा, स्पेशली जोडियक साइन में पढ़ा होगा। जोडियक मीन्स जू यानी एनिमल से रिलेटेड होता है, हमने लास्ट क्लास में देखा था। लिब्रा मीन्स क्या होता है? लिब्रा आपने देखा होगा जोडियक साइन में ऐसे बना होता है तराजू टाइप का, कैसे बनता है, इस टाइप का कुछ बना होता है, तो इसको क्या बोलते हैं? लिब्रा। और इक्वी मीन्स इक्वल, तो जब तराजू में चीज़ें इक्वल हो जाती है, बैलेंस हो जाती है, उसको बोलते हैं इक्विलिब्रियम। जैसे आपने केमिस्ट्री लैब में भी देखा होगा, इक्विलिब्रियम के बारे में मैम बताते हैं, टीचर्स बोलते हैं। स्टेट ऑफ इंटेलेक्चुअल, जो आपकी इंटेलेक्चुअल यानी बुद्धिमत्ता है, और इमोशनल बैलेंस, जब आप अपनी जो बुद्धि है, आपका दिमाग है और जो आपके इमोशंस है उनका बैलेंस करते हैं तो उसको क्या बोलते हैं? इक्विलिब्रियम। उन चीज़ों को बैलेंस रखना। जैसे आपने कई बार केमिस्ट्री के लैब में देखा होगा, आपको चीज़ों का वे करने के लिए बोला जाता है, वेइंग मशीन में बोलते हैं ना कि इक्विलिब्रियम की स्टेट होनी चाहिए। कई बार आपको रिएक्शन दी जाती है कि आप दोनों रिएक्शन को लेफ्ट और राइट साइड को देखते हैं कि वो इक्विलिब्रियम में है कि नहीं, चीज़ें कंपाउंड जो भी है वो एक साथ एक जैसे है कि नहीं। Next word equator. Equa means फिर से इक्वल, और इक्वेटर क्या हो जाएगा? एन इमेजिनरी लाइन, ऐसी लाइन जो इमेजिनरी रियलिटी में नहीं है, आपने इमेजिन किया हुआ है। Line around the earth, earth के चारों तरफ एक ऐसी लाइन जो इमेजिनरी है। Forming the great, forming an imaginary line around the earth, forming, आपको यहाँ पे क्या बताया जा रहा है कि आपको इक्वल, अ, नॉर्थ पोल और राइट साइड पोल को डिवाइड किया जा रहा है। जैसे आपने अर्थ को देखा है तो क्या हो जाएगा, जो चीज़ों को इक्वल डिवाइड करें, जैसे ये आपका नॉर्थ पोल है और ये साउथ पोल है, यहाँ जो, जो, जो इक्वल डिस्टेंस होती है, ये जो कर्व वाली लाइन है ना, इसको इक्वेटर बोलते हैं। ये क्या है? इक्वल डिस्टेंस पर है। कहाँ से? नॉर्थ पोल और साउथ पोल दोनों से सेम इक्वल डिस्टेंस, उसको क्या बोलते हैं? एन इमेजिनरी लाइन, एक ऐसी इमेजिनरी लाइन, इसी को इक्वेटर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? इक्वेटर। क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये दोनों की डिस्टेंस यहाँ से और यहाँ से बराबर होती है, उसको बोलते हैं। नेक्स्ट वर्ड, फिर से सेम वर्ड आ गया, चलिए फिर से पढ़ लेते हैं, रिवीजन हो जाएगा एक बार। An imaginary line around the earth, एक ऐसी लाइन जो अर्थ के चारों तरफ है, फॉर्मिंग द ग्रेट सर्कल, एक क्या बना रही है? सर्कल बना रही है, एक आपका सर्कल बना रही है। And that is equidistance, equi means equal, equi means equal और डिस्टेंस मीन्स डिस्टेंस, जो इक्वल डिस्टेंस पे है, इसमें डिस्टेंस ज़्यादा आपको दिख रही होगी बट ये सेम इक्वल डिस्टेंस है, ये नॉर्थ पोल और ये साउथ, तो ये क्या है, जो डिस्टेंस है ना, यहाँ की डिस्टेंस और यहाँ की डिस्टेंस इक्वल है, इसको क्या बोलेंगे? इक्वेटर। और ये किस फॉर्म में होती है? आपके सर्कल के फॉर्म में होती है। That is equidistance from the north and south pole, जो आपके नॉर्थ और साउथ पोल से सेम इक्वल डिस्टेंस पे होती है, इसको क्या बोलते हैं? इक्वेटर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? इक्वेटर। ई मीन्स इक्वल, तो कौन सी लाइन हो जाएगी? अब आपको समझ में आया इक्वेटर को इक्वेटर क्यों बोलते हैं? जस्ट बिकॉज इसकी डिस्टेंस नॉर्थ पोल से और साउथ पोल से एग्जैक्ट सेम है। Next word equi angular. Angle means triangles दिए होते हैं, आपने पढ़ा होगा ना ट्रायंगल में होता है जब तीनों के एंगल, जो ट्रायंगल होते हैं उसके, या ये होता है आपका स्क्वायर या रेक्टेंगल, जब इनके जो एंगल्स होते हैं वो बराबर होते हैं उसको क्या बोलते हैं? Equi angular. Equi means equal और एंगुलर मतलब एंगल से related. Having all sides equal, जिसकी भी सारे equal, having all angles equal, जिसके सारे साइड्स और सारे एंगल्स क्या होते हैं? इक्वल होते हैं, उसको क्या बोलते हैं? Equi angular. Next word equilateral. Lateral जो है आपका वर्ड, इक्वी मीन्स इक्वल और लेटरल मीन्स साइड्स होता है। Lateral means sides, equi means equal. A figure whose all sides are equal, एक ऐसा फिगर जिसके सारे साइड्स क्या होते हैं? इक्वल होते हैं। जैसे आपने पढ़ा होगा ट्रायंगल में, तो क्या होता है आपका एक ट्रायंगल होता है ना जिसके सारे साइड्स इक्वल होते हैं। अगर ये साइड ए है, ये साइड ए है, ये साइड, इसको क्या बोलेंगे? इक्विलेटरल। क्यों बोलेंगे? क्योंकि इक्वी मीन्स इक्वल और क्या इक्वल है? लेटरल मीन्स साइड। तो अगर ये तीनों चीज़ें इक्वल है तो क्या हो जाएगा? इक्विलेटरल हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं आपका वर्ड इक्विवेलेंट। वैलेंट जो है आपका वर्ड वैल्यू से बना है और equi means equal, equal in amount. अगर उसकी वैल्यू है किसी भी, जैसे हमने केमिस्ट्री में पढ़ा है इक्विवेलेंट टर्म, रिएक्शन को ही प्रूव करते हुए, जब हमारे पास सारे अमाउंट और सारी वैल्यूज इक्वल दिए, अगर हमें एक साइड एच टू ओ दिया है और दूसरे साइड टू एच टू दिया है, तो बोलते हैं रिलेशन जो आपकी बैलेंस नहीं है, इक्विवेलेंट नहीं है। तो इसको बैलेंस करने के लिए हम यहाँ पे टू और ऐड करते हैं, उस हिसाब से जब इक्वेशन को बैलेंस करते हैं तो उसको क्या बोलते हैं? इक्विवेलेंट। इसमें आगे और भी ऐड होगा तो उसको देखते हैं। इक्वल इन अमाउंट और वैल्यूज, उसको क्या बोलेंगे? इक्विवेलेंट। वैलेंट मीन्स वैलेंसी से रिलेटेड है, जैसे आपने केमिस्ट्री में पढ़ा होगा वैलेंसी, उससे रिलेटेड है वैलेंस। तो ये क्या होता है इसका मतलब वैल्यू, और इक्वी मीन्स इक्वल, तो क्या हो जाएगा? Equivalent means equal in amount और वैल्यू। नेक्स्ट वर्ड इक्वेस्ट्रेन, आपका ये इंपॉर्टेंट वर्ड हो जाता है, आपका वर्ड हो गया इक्वेस्ट्रेन। रिलेटिंग और फीचरिंग ऑफ हॉर्स बैक, जैसे आपने पढ़ा होगा वर्ड इक्वस, इसका मतलब होता है हॉर्स। जैसे आपने पढ़ा होगा फेलाइन, कैनाइन, इक्वाइन। तो कैनाइन किससे रिलेटेड होता है? डॉग से रिलेटेड, फेलाइन कैट से रिलेटेड और इक्वाइन हॉर्स से रिलेटेड। तो ऐसा पर्सन रिलेटिंग और फीचरिंग हॉर्स बैक, जो हॉर्स की बैक से रिलेटेड चीज़ें होती है उसको क्या बोलते हैं? इक्वेस्ट्रेन। जैसे आपने एक वर्ड पढ़ा होगा पेडेस्ट्रेन। पेडेस्ट्रेन और इक्वेस्ट्रेन आपके वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट वर्ड हो जाता है। अगर पूछा जाए जो हॉर्स की बैक पे बैठते हैं तो आपको पता होना चाहिए इक्वाइन मीन्स हॉर्स होता है, उससे आप ट्रिक कर लोगे, या फिर आपने पेडेस्ट्रेन वाला वर्ड पढ़ा है उससे आप रिलेट कर सकते हो इक्वेस्ट्रियन। वो क्या होते हैं? जो घोड़ों की पीठ पर बैठते हैं, उनके बैक पे बैठते हैं, रिलेटिंग और featuring to the horse back उसको बोलते हैं। और पेडेस्ट्रियन क्या होते हैं? One who walks on foot, जो पद यात्री होते हैं, पैदल चलते हैं, उनको बोलते हैं pedestrian. Next word equine. Equine आपका क्या हो जाएगा? कनेक्टिंग और लाइक अ हॉर्स। क्या हो जाएगा? जो भी हॉर्स से रिलेटेड चीज़ें होती है उसको बोलते हैं आपका इक्वाइन, कनेक्टिंग और to relating to a horse. समझ में आया आपको? और एक लास्ट वर्ड है आपका इक्वेस्ट्रियन, अ गर्ल और वुमेन। अगर जैसे आप कई बार देखते हो कि कंपटीशन होता है जिसमें मेल और फीमेल दोनों कंपटीशन में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, उसके लिए अलग वर्ड हो जाएगा, उसके लिए आप इक्वेस्ट्रियन वाला ही वर्ड यूज़ करेंगे। बट अगर फीमेल की बात होगी, अ गर्ल और women who rides on horse back, ऐसी लड़की जो क्या कर रही है कि इस कंपटीशन में पार्टिसिपेट कर रही है, जैसे कई बार दिया होता है इसका एरर में आता है आपका, तो उसके लिए क्या वर्ड हो जाएगा? गर्ल और विमेन जब पार्टिसिपेट करती है हॉर्स बैक में उसको बोलते हैं। तो आज की क्लास अगर आपको समझ में आती है तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching this video. Thank you class.